जिसके तहत नेशनल फ्लैक कोट को नहीं मानने वाले या तरंगे का अपमान करने वालों को तीन वर्ष की सजा होगी गरतंद्र दिवसमारों के कारेक्रम में भविता का समा वेश होगा कारेक्रम में प्लास्टिक पॉलेसिन के छंडे किसी भी सूरत में उपियोक न होगे और मातर खादी के बने जंडे ही मान कनुसार ही सुईकार किये जाएंगे गरतंद्र दिवसमारों का मुख्य आकशन बेंड वादन होगा और इसके साथ ही जंडपत में सरकार द्वारा संच्रालित योजनाओं की जानकारी ग्रामिड इस तर तक अभिहान चला कर पहुँचाई जाएंगी वहें जलादिकारी शिप्ट सहाई अवस्ती ने कहा कि गरतंद्र दिवस की कारेक्रमों की स्कीम प्रंगे जंडे का सम्मान और उसका वुदीबत डिस्पोज है गरतंद्र दिवस में हम लोग किस तरीके से इस एक राश्ट्री पर्व के रूप में पूरे हर्शोललास के साथ जनपत में मनाएं इसके बारे में पूरी रणनीती इसमें डिसकस हुई इसमें हमारे समस्त जो इंपॉर्टेंट अधिकारी गण थे वो भी उपस्तित थे साथ ही जो हमारे संब्रांत नागरिक गण है विभिन संस्थाओं के लोग हैं उनको भी आमंत्रित किया था तो इस बार जो हमारी थीम है गड़तंथर दिवश की वो यह है कि हम अपने राश्री पृतिक गवरो के पृतिक तिरंगें के बारे में जाने साथ ही तिरंगे फैराने के परशाद या उनकी रहवियां निकलने के परशाद हम उनका सही तरीके से डिस्पोजल करें इसके बारे में भी आज काफी व्रहद विचार भी मर्श किया गया है इस सम्मंद में हम लोगों ने रननीती बनाई है काम करेंगे और इस बार किरंगों का अपमान ना हो किसी तरीके से इसके लिए हम पूरा प्रयास करेंगे